हेलो एव्रिवन आज हम बनाएंगे यह प्यारा साप बहुत प्यारा फूल जो बनाया मैंने रिसेंटली मैंने बनाया तो आज हम यही बनाना सीखेंगे तो इसके लिए चाहिए हमें क्रीप पेपर यहां मैंने पीला क्रीप पेपर लिया है यलो आप चाहें तो कोई भी क्रीप पेपर ले सकते हैं किसी भी कलर का या फ्लोर जैसे पैटल जिस कलर के होते हैं उस कलर का यह क्रीप पर मैंने लिया है अब इसको हम ऐसे फोल्ड करके इसे फोल्ड करके फुली काट लेंगे फुली कट कर लेंगे और चलिए पी काट लेते हैं यह मैंने क्रीप पेपर काट लिया है अब इस पर हम पैटल्स बनाएंगे जैसे कि यह पैटल्स बने हुए है जो बहुत सुन्दर लग रहे हैं वैसे हम पैटल्स बना लेंगे पुछले इसे कट कर लोके हैं कुछ ऐसे करके आप इसे कट कर सकते हैं ऐसे कर लीजे यह पैटल्स मेरे कटके रड़ी हो गए हैं अब जो रिमेनिंग बचा हुए है इसमें हम पतली पैटल्स काटेंगे अगर आप चाहें तो दूस्ते पैपर में से भी काट सकते हैं बट मैंने यह पैपर किया क्योंकि पैपर बारबाद ना हो ठीक है पैटल्स कटके रड़ी हैं अब हम इने ग्लू की हेल्प से यहां चिप कार लेंगे तो चलिए चिप कार लेते हैं पैटल्स यह ज्वाइन ट्रय गया अगर आपका भी तो यह आप काट सकते हैं एक आप गोल पेपर लेगे यह मैंने कट करके रखा है पहले से तो गोल ले लीजा पैपर ग्लू की हेल्प से हम लोग चिप का लेते हैं चारो साइट गोल में ग्लू लगा लें हो गया हिए और चिपकाना स्टार्ट करें जैसे मैं कर दो हूं अभी तक आप लोग ने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल प्लीज सब्सक्राइब कर दें कर दो बल बटन को दुबाना ना भूले इससे मेरी डेली अपडेट डेली क्राफ्ट अपडेट आपको टाइम-टाइम पर मिलते रहेगे होप के आपको मेरा चैनल लगते हैं अगर अच्छे लगते हैं तो एक लाइक पटन भी दबा दीजिए ऐसे कुछ करके हम लोग एक के बाद एक यह चिपका लेते हैं कुछ पैटल्स अगर बच जाते हैं तो हम इने बाद में यूज़ करेंगे इसमें कुछ भी आपका वेश्ट नहीं जाने वाला जालतर हम सब को यूज़ करेंगे अच्छे से यूज़ करेंगे पर ली जो भी पेपर बेज बचता है यह मैं लास्ट में बाद में किसी और फ्लावर या कुछ भी बनाना में यूज़ कर लेती हूं तो पेपर वेश्ट बहुत वेकाद काम है पेपर वेश्ट नहीं करना है आप अगर आपके बस स्क्रीप पर नहीं है तो आप मार्केट से ले आए यह एजली अवलेवल रहता है इसे करने के बाद आप ऐसे इसे पेटल्स का यह फॉर्म आ जा रहा है तो आप पेपर को ऐसे करते हुए थोड़ा पेटल्स से देदे देखिए कितने सुन्दर लग रहे हैं अभी है और फिर इसके बाद हमने इसे पेटल्स देती दिया है इसके बाद जो हम लोग ने छोटे काटे थे हैं छोटे पेटल्स जो काटे हुए यहने हम यूज करेंगे कहां पे यहां पे और और फ्रेंट्स कैसा लग रहा है मेरा वीडियो यह कमेंट करके जरूर बताएं होप आप लोग को पसंद आ रहा हो आप लोग भी ट्राइब कर रहे हों और किस ने मेरा यह क्राफ्ट ट्राइब किया है मुझे स्क्रीन सॉट्स जरूर बेज़े प्लीज आप मुझे इस्टार लिंकडिन फेश्बूक सब पर फॉलो कर सकते हैं फेश्बूक पर मेरी यह मेरा पेज डिजाइन हब के नाम से प्लीज एक बार जरूर चेक करें आप आपको सब इंटियर रिलेटेड एंड ग्राट्स रिलेटेड सारे चीज मिल जाएंगे जितने भी मैंने वीडियो इस बनाए है इसके सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे ठीकिया अगर आप ऐसे भी रखना चाहें तो यह ठीक है संफ्लावर टाइप है अब इसमें यलो यलो सरी ब्राउन कलर से कर सकते हैं ऐसे डॉडट लेकिन लेकिन जो कि मैंने आपको परमिश्ट किया था कि हम ऐसा फ्रावर बनाएंगे तो हम ऐसा फ्रावर बना कर लिखाते हैं आपको चलिए तो यह मेरा फ्रावर स्टॉटी होगा है क्या आपको रासी सुन्दर लग रहा है प्लीज कमेंट करके बताएं और अगर आपको कुछ और वीडियो चाहिए किसी और टॉपिक पर तो प्लीज कमेंट में जरूर बताएं तो यह हो गया यह रीडिया एंड़न हम अब लिफ्स बनाएंगे लिफ्स के लिए हमें चाहिए है वाइट पर लिया हमें ने बीट ने चलिए सारा पिपर यह नहीं तो आप ले सकते हैं पहले हम इसका इस्टीम बना लेंगे जो रेड़ी करना है तो आप इसे रेड़ी कीजिए देखिए गास नम प्राबर स्टीम बन करेड़ी हुई है अब हम इसे थोड़ा सा ग्लू की हेल्प से चिपका लेंगे एंड इसे वाटर कलर से कलर करके स्टीम का कलर करके ड्रेड़ी कर लेंगे अगर आपने मेरा मेरे पहले वीडियो नहीं देखे हैं वहाँ पे भी मैंने पहुंच सारे प्राबर बनाने तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देदूंगे अब चेक आउट जरूर कीजिए तो इसे हम कलर करके ड्रेड़ी कर लेते हैं दिखिए कलर भी आ गया है कलर करेड़ी कर ये फटबट तो जैसा के आप देख सकते हैं वाले रेड़ी है तो ऊच्छावर रेड़ी इस्टीम्लेड रेड़ी एंड प्रावर रेड़ी हो गया स्टीम रेड़ी और जैसे यापदेख रहे हैं लीफ भी रोड़ी है तो आप क्या करना है अब हम इसे यह सिर देंगे चलिए तो करते हैं थोड़े दिल हम ने इसे छोड़ा था ताकि यह सुख जाए तो ऐसे लीजिए आप इसे फोल्ड कीजिए आप इसे देखिए अल्मॉस्ट इस रड़ी हो गया है तो अपले लिया है अपने असे रेडी कर लिया है तो देखिए अपने जैसे पैटल्स लगाया थे कितने खिल क्या रहे हैं यह पैटल्स मुझे फ्लावर्स बनाना बहुत पसंद है तो आप अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब बटन क्लिक करना ना भूले तो हम इसे ऐसे करके यहां ग्लू की हैल्प से जिपका लेते हैं इप Judi थोड़ा एक फ्लावर बनाने में आपको आप्र एप्रोक्स 10 मίνटी रहा और यह फ्लावर फ्लावर को कितने शुद्र बना सकते हैं इसे फ्लावर आकि कितना बर्ण को दिखांंगे यह तो निए मेरे मीटावा थे मेरे मैपने ढूलो लीफ रेडी कर लेते हैं लीफ रेडी है इसे जिप्ताय के रेडी कर लेते हैं तो इसके लिए इससे थोड़ा सा टर्म कर लेंगे इसे भी कर लेते हैं अब देखरें आप सुके रेडी होगा यह है थोड़ा सा गम लगा के लीफी को लीफी सेटे देंगे थोड़ा देखें एकदम भी यह आटिफिश बीना खरीदा हुआ नहीं लग रहा है कहीं से भी आपको यह लगे या नहीं कि बीना खरीदा हुआ है एक पर जरूर ट्राइब करें अपने घर को एक बार जरूर डेकरेट करें मेरे तरीके से फ्रावर्स बनाके और यह हो गया अब हम इस इसे चिपकाएंगे थोड़ा से गीला है भी इसे थोड़ा ड्राइब होने जाते हैं तो देखिए दोस्तो मेरा फ्लावर सूप के रेडी हो गया है आप इसके बाद हम इसे अधायो है देख रहा है जैसे कि आप यह खिला खिला नहीं लग रहा है अछिए तो हम इसे थोड़ा खिला देते हैं मैं से अंतर्क कूछ नहीं करना है अलएक घबा खोड़ा आا यह पहले करना चाहिए था हैचल plupart इसे मुझे श्रजजब कर लेंगे इसको ऐसे करते हुए छोड़ाएं करें दोस्तों ये फ्लावर मेरा जैसे की रेडी है हम इसे चिपकाएंगे लेकिन पहले ये हम इसका पैटल्स खोल लेते हैं तो फिर ये ऐसे दिखने लगीगा ऐसे खुला खुला चली पैटल्स खोल लेते हैं तो देखिए पैटल्स खोल के खोलने के बाद ये सेम ऐसा ही दिख रहा है अब आप सोच रहा होंगे इसमें रेड कलर नहीं है इसमें रेड कलर है तो इसके लिए हम थोड़ा सा कुछ करेंगे तो आप थोड़ा से और प्यारा बनाने के लिए सुन्दर बनाने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा तो हम रेड कलर ले लेते हैं रेड कलर हमने ले लिया है इसमें थोड़ा सा हम क्रेटिविटी करेंगे थोड़ा काम करते हैं पहले हम फ्रावर ले ले लेते हैं बाद में स्टिम चिप रहेंगे पहले आप भी फ्रावर कर लीजिए तब स्टिम चिप रहेंगे ऐसे करते हुए बस ऐसे कुछ ज्यादा नहीं करना है ऐसे करते हुए हम हलका सा देख रहें आप ऐसे करते हुए और दोस्तों बताईए आप लोग ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया कि नहीं भी तक प्लीज सब्सक्राइब कर दें और बेला आइकन को प्रेश कर दें होप आपको मेरी वीडियो सच्छी लग रही हूं देखिए सेम डेडी हो गया है न अब हमें आपे थोड़ दर इसको सुखने देंगे अधर वाइज समझे चिपका सकते हैं तो चिपका लेते हैं यह मैंने लिया और यह से लुक हेल्ट से चिपका लेंगे देखिए कितना सुन्दर फ्लावर बनके रेडी हुआ है थोड़ा गलू सुखने देंगे गलू सुख जाने दे तो देखिए दोस्तों यह स्टिक होने के बाद चिपकने के बाद कितने सुन्दर लग रहे हैं फ्लावर्स पैटल्स अगर कोई पैटल्स मीना खुला रह जाता है तो आप इसे बाद में अपने एकॉर्डिंग थोड़ा सा ऐसे करके साइउ कर सकते हैं जैसे देखिए ठोला सा रह गया है मैं इसे अपने को आप देखिए अपने आपको लाश संद्रिक लाश कर दिया हुआ तो होप आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया ओगा अक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो से ऐसे देखते रहें और थेंक्स पर वाचिंग करो झाइब करें और मेरें और रहें जर रहें पर रहें झाल झाल